Hello dear students, class twelfth history में आज का हमारा वीडियो इस टॉपिक पर बेस्ड है, जिस टॉपिक को आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। टॉपिक का नाम है दक्कन दंगा आयोग, या इस तरह से भी इसको कहा जाता है Deccan riots and commission. क्या कहा जाता है? Deccan riots commission इसको कहा जाता है। अब दक्कन दंगा आयोग क्या होता है, इसकी अगर हम बात करेंगे, ये अपने आप में एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आप जानते हैं, बट इससे जो क्वेश्चन बनते हैं दो बनते हैं। पहला क्वेश्चन बनता है दक्कन दंगा आयोग क्या है और इसकी विशेषताएँ, फीचर्स वगैरह बताइए। तो जनरल क्वेश्चन है, इसका आंसर आपको ये वाले पैराग्राफ में देखने को मिल जाएगा कि दक्कन दंगा आयोग क्या था, इसको क्यों बनाया गया और इसकी रिपोर्ट में क्या किया गया था। बट जो आज का हमारा क्वेश्चन है Deccan riots commission यानी दक्कन दंगा आयोग से रिलेटेड, वो इस पैराग्राफ पे बेस्ड है, जो कि आपको मैं कंटेंट सर्किल करके दिखा रहा हूँ। इस सर्किल को आप अच्छे से देख लीजिएगा। अब क्वेश्चन क्या बनता है? क्वेश्चन बनता है कि दक्कन दंगा आयोग की, क्वेश्चन क्या बनता है? दक्कन दंगा आयोग की आलोचनात्मक समीक्षा कीजिए। क्या बोलते हैं? दक्कन दंगा आयोग की आलोचनात्मक समीक्षा अब कीजिए। अब आलोचनात्मक समीक्षा का मतलब होता है क्रिटिकली एग्जाम, क्रिटिकली examination करना है जी हमने। क्या मतलब है कि जब अंग्रेज़ों ने 1878 के अंदर एक कमीशन बनाया था दक्कन दंगा आयोग, तो उसकी एक रिपोर्ट पेश की गई थी और उस रिपोर्ट में क्या कहा गया था वो सब कुछ तो हम जानते हैं, बट अब क्वेश्चन बनता है कि इसको क्रिटिकली एग्जामिन, इसकी आलोचना करनी, इसकी बुराई हमें बतानी, तो बुराई क्या है आप देख लेते हैं। देखिए आंसर, जब भी हम ऐसे स्रोत पढ़ते हैं, ज-, सरकारी स्रोत जो होते हैं वो घटनाओं के बारे में सरकारी सरोकार और अर्थ प्रतिबिंबित करते हैं। यानी कि जो भी रिपोर्टें हम पढ़ते हैं, जो सरकार लिखती है, जब हम देखते हैं तो आमतौर पर उन रिपोर्टों में क्या होता है, सरकार का एक अपना नज़रिया होता है। किसका रवैया होता है? सरकार का अपना एक उसमें नज़रिया होता है, या सरकार का अपना पर्सपेक्टिव होता है, सरकार का अपना एक उसमें अपने पॉलिसीज़ लिखी जाती हैं। उदाहरण लीजिए कि जब दक्कन दंगा आयोग बनाया गया था तो उस दक्कन दंगा आयोग को जांच करने के लिए कहा गया था कि क्या सरकारी राजस्व की मांग का स्तर विद्रोह का कारण था। यानी कि जब दक्कन दंगा आयोग बनाया गया इस क्षेत्र के लिए, जहाँ पर पूना और अहमदनगर क्षेत्र के लिए जांच कीजिए कि दंगा क्यों हुआ है अठारह सौ अठहत्तर में, तो ये कहा गया कि आप ये पता करिए कि क्या वहाँ पर रैयतवाड़ी व्यवस्था के कारण या लगान अधिक वसूली के कारण या लगान की शोषण व्यवस्था के कारण विद्रोह हुआ है क्या, ये जांच कीजिए आप। तो ये जब जांच करवाई गई तो रिपोर्ट में वो नहीं आया जो सरकार ने कहा था। तो क्या आया रिपोर्ट में?
तो कारण बताया गया विद्रोह का, संपूर्ण साक्ष्य प्रस्तुत किए आयोग ने। तो आयोग ने क्या किया, साक्ष्य या एविडेंस जुटाए और बोला कि सरकारी मांग किसानों के गुस्से की वजह नहीं थी। सरकारी मांग किसानों के गुस्से की वजह नहीं थी, यानी कि उन्होंने साफ तौर पर कह दिया कि रैयतवाड़ी व्यवस्था, अंग्रेजों की ब्रिटिश की राजस्व व्यवस्था, ये दोषी नहीं है उस क्षेत्र में शोषण के लिए तो या विद्रोह के लिए। तो फिर क्या दोषी था? सारा दोष ऋणदाताओं या साहूकारों का ही था। तो यहाँ पर क्या है, सारा दोष, सारा दोष किसके सर पर मढ़ दिया गया दक्कन दंगा आयोग की रिपोर्ट में? वो जो थे आपके साहूकार थे। साहूकार मतलब जिसे मनी लेंडर बोला जाता है, और ऋणदाता लोन प्रोवाइडर्स जो थे, ऋणदाता जो थे, सूदखोर जिन्हें कहा जाता है, वो लोग थे दोषी। किसके लिए? दक्कन दंगा आयोग, दक्कन दंगों के लिए। किसने कहा? दक्कन दंगा कमीशन ने कहा। इससे क्या स्पष्ट होता है? इससे यह बात स्पष्ट हो जाती है कि जब भी कोई सरकार, खासतौर पर अंग्रेजों की सरकार, औपनिवेशिक सरकार, कॉलोनियल गवर्नमेंट, वो मानने को तैयार नहीं थी कि जनता में असंतोष है, कोई गुस्सा है और वो सरकारी कार्रवाई के कारण है। यानी दक्कन दंगा आयोग की पहली आलोचना तो यह है कि यह सरकारी रिपोर्ट है और यहाँ पर सरकार को बचा लिया गया। सरकारी रिपोर्ट है और इसमें सरकार को बचा लिया गया है, लिया गया है और यह नहीं माना गया है कि सरकार की लगान व्यवस्था या सरकार की रैयतवाड़ी व्यवस्था के कारण किसानों ने विद्रोह किया, इसमें उसको बचा लिया गया सरकार को। दूसरी इस विद्रोह की आलोचना यह है कि इसमें सारा दोष मात्र साहूकारों को दे दिया गया है और सारा दोष मात्र ऋणदाताओं को दे दिया गया है और पूरी ब्रिटिश सरकार को बचा लिया गया है। तो तीसरा मुद्दा यहाँ पर क्या आता है इस आलोचना का, यह कि सरकारी रिपोर्टें इतिहास के पुनर्निर्माण के लिए बहुमूल्य स्रोत हैं, लेकिन उन्हें हमेशा सावधानी पूर्वक पढ़ना चाहिए और समाचार पत्र, गैर सरकारी वृत्तांत, वैधिक अभिलेख और यथासंभव मौखिक स्रोतों से संकलित साक्ष्य के साथ उनका मिलान करना चाहिए। मतलब कि अगर हम कोई सरकारी रिपोर्ट पढ़ रहे हैं, अगर हम कोई सरकारी रिपोर्ट पढ़ रहे हैं तो पूर्ण रूप से वो बहुमूल्य स्रोत है, ये बात बिल्कुल सही है, बट उसके साथ साथ उसमें जो कुछ लिखा है उसका हमें मिलान भी करना पड़ेगा। मिलान होगा आपका समाचार पत्र के साथ, मिलान होगा आपका साथ ही साथ आपका पत्रिकाओं के साथ, मिलान होगा लोग जो जीवित थे उस समय उनकी गवाहियाँ ली जाएँगी कि भैया बताइए क्या वास्तव में ऐसा हुआ था। इसके अलावा मिलान किया जाएगा उसका अन्य कानूनी, लीगल कानूनी दस्तावेजों के साथ। उदाहरण के तौर पर आप यह कह सकते हैं कि दक्कन दंगा आयोग का कहना था कि साहूकारों ने इतना कर्ज के जाल में लोगों को फंसा दिया कि लोग बेचारे उनके जाल में फंस गए और गुस्से में उन्होंने विद्रोह कर दिया। लेकिन अगर हम उस प्रकार के उस ज़माने के न्यूज़पेपर देखेंगे, समाचार पत्र, लोगों की गवाहियाँ सुनेंगे तो हो सकता है लोग यह कहें कि वहाँ पर अंग्रेज़ों की व्यवस्था, जो लगान व्यवस्था थी, वह इतनी ज़्यादा हो गई थी कि लोगों को मजबूरी के, के कारण, मजबूरी के कारण साहूकारों के पास जाना पड़ा, वहाँ से कर्ज लेना पड़ा और कर्ज लेकर के फिर वो कर्ज लेकर के अपना लगान उन्हें अंग्रेज़ों को चुकाना पड़ता था। ये बात ध्यान रखिएगा। तो प्रश्न फिर से एक बार लिख रहा हूँ, कितना आप समझ पाए हैं या आप जानते होंगे। प्रश्न इस तरह से पेपर में आएगा। तीन नंबर का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ कि दक्कन दंगा आयोग की आलोचनात्मक समीक्षा कीजिए। क्वेश्चन यह है, बहुत इंपॉर्टेंट है, थ्री मार्क्स के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। पॉइंट्स फिर से अंडरलाइन करना हूँ। क्या आंसर होगा इसका? आंसर यहाँ से होगा। पहला आंसर होगा इसका कि आयोग ने बताया है कि सरकारी मांग किसानों के गुस्से की वजह नहीं थी, पहला पॉइंट। दूसरा, सारा दोष ऋणदाता साहूकार को दे दिया गया। तीसरा, ब्रिटिश सरकार मानने को तैयार नहीं थी कि जनता में असंतोष या रोष सरकारी कार्रवाई के कारण था। चौथा, सरकारी रिपोर्ट इतिहास के निर्माण के लिए बहुमूल्य है, लेकिन हमेशा सावधानीपूर्वक पढ़ना चाहिए। इस प्रश्न को एक्सप्लेन करने की मैंने कोशिश की है, आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर बताएं। मेरे वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल भी सब्सक्राइब करिएगा।